नेक्स्ट कॉलर है विजय जी हमारे साथ। विजय जी, स्वागत है आपका, सवाल पूछिए अपना।
हमारे शुगर है पंद्रह बीस साल से।
पंद्रह बीस साल से। कितनी रहती है सर शुगर अभी आपकी?
अभी तो नपवाया था तो खैर नॉर्मल थी, थोड़ी बढ़ी थी, थोड़ा सा।
अच्छा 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 अच्छा, तो कोई बात नहीं, तो इसका तो पूरा सेट मंगाओ सर।
जी।
एक करेला, तीन चार टमाटर, जैसे सर समझना बात को पूरा देख ध्यान से सुनना। एक करेला तीन चार टमाटर का तो आप जूस पियो सुबह भी शाम, क्योंकि करेले में भी इंसुलिन है, टमाटर में भी इंसुलिन है। खाली करेले करेले का मत पीना। अच्छा, पहले थोड़ी मात्रा में लेना, पहले चाहे दस ग्राम लेना, फिर बीस ग्राम, फिर तीस ग्राम, क्योंकि एकदम कोई आदमी नई चीज लेता है ना तो उसको हजम सा नहीं होता, तो इसलिए पहले दस ग्राम लेना, फिर बीस ग्राम, मतलब धीरे धीरे अपना बढ़ा देना, फिर पूरा लेना। दूसरा काम क्या करना, गेहूं की, चने की और जौ की, गेहूं, चना और जौ ऑर्गेनिक मिल जाए तो बहुत ही अच्छा, नहीं तो जैसा भी है तो इस आटे की रोटी पिसवा के इस आटे को थोड़ा सा कढ़ाई में भून लेना, हल्का सा भून लेना, तो उसकी रोटी खाओ। दूसरा काम क्या करना है, खाना खाने के बाद पेट पर गर्म और ठंडी पट्टी बांधनी है आपने। खाना खाने के बाद गर्म ठंडी पट्टी बांध के एक कप गर्म पानी पी के और तेज कदमों से कमरे में ही चलना है, कमरे में ही। और आठ का अक्षर बना लो तो और भी अच्छा, नहीं तो कमरे में अपने चलते रहो, इधर से उधर घूमते रहो, तो आंतों की इसमें मालिश होएगी, मल ऐसे होगा, तो उससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। Diabetes में तो बहुत ही ज़बरदस्त इफेक्ट पड़ता है, तो उससे क्योंकि लीवर का फंक्शन सही हो जाता है, खाना हजम हो जाता है। तो एक तो ये क्रिया करो। दूसरा काम करना, खूब जोर से हंसना, हा हा करके पूरा। उससे क्या होगा, जब हंसोगे तो लंग्स हाथ ऊपर जाएंगे तो पूरे लंग्स खुलेंगे और ऑक्सीजन की मात्रा आपकी पूरी जाएगी अंदर। और फिर जब हंसोगे तो पेन क्रिया खुलेगी, जब आप जोर से हंसोगे ना रावण की तरह हा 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 करके, तो पेन क्रिया खुलने लगेगी। जैसे वो खुलने लगेगी और जैसे जैसे हमें चिंता हो जाएगी, मानसिक परेशानी हो जाएगी, तो पेन क्रिया सुकड़ने लग जाएगी। सुकड़ने तो Diabetes वो इंसुलिन छोड़ेगी तो Diabetes बढ़ने लग जाती है। सीधा सिंपल सा फार्मूला है। मैं कह रहा हूँ भगवान ने बहुत अच्छा हमारा शरीर दिया सर, बहुत ही अच्छा शरीर दिया, बस हम उसका पालन सही तरीके से नहीं कर पाते। तो जैसे जैसे आप हंसोगे, आप मैं कह रहा हूँ एक भी नाप करके देखना, सिर्फ एक ही बिना, चाहे भले ही दवाई कोई खाओ ना खाओ एक अलग मैटर है, ये उपचार करना और खूब जोर से हंसना, जैसे सुबह भी, दोपहर भी, शाम को भी, जैसे तीन टाइम दवाई खाई, ये दवाई है एक तरह से, खूब जोर से हंसना, हा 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 पूरा, तो उससे पेन क्रिया आपकी खुलेगी। और सूर्य के सामने जाकर हंस लिए तो फिर उसका कमाल ही देख लेना। सुबह जैसे सूर्य निकलता है, सूर्य के सामने जाकर हा हा करके किरणें लो और उसका सूर्य को जैसे आप अंदर ग्रहण कर रहे हो तो सूर्य सारी इसको जला देगा पूरे अंदर से बीमारियों को। आप इसका कमाल देखना, ये देखना। और पार्क में सुबह जाना या अपनी छत पर चले जाना, कोई ज़रूरी तो है नहीं कहीं पे, तो ये क्रिया करो। और फिर Diabetes का देखो, चेक कराओ, रोज की चेक करना, और फिर देखना एक महीने बाद कितना फर्क पड़ जाएगा उसमें।